दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप ब्लॉक WhatsApp नंबर का Last Seen और Online स्टेटस कैसे देख सकते हैं। जी हां दोस्तों, जब भी कोई बंदा हमें WhatsApp पर ब्लॉक कर देता है, इसके बाद ना ही हम उस नंबर का Last Seen देख पाते हैं, ना ही Online स्टेटस देख पाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप आज इस वीडियो को एंड तक पूरा देख लेते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताऊंगा, अगर कोई बंदा आपको WhatsApp पर ब्लॉक कर भी देगा तो भी आप उसका Last Seen और Online स्टेटस देख सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों वो बंदा जब भी WhatsApp पर Online आएगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा और जैसे ही वो ऑफलाइन जाएगा तो भी आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस तरह से दोस्तों आप ब्लॉक WhatsApp नंबर का Online स्टेटस और Last Seen देख सकते हैं। तो अगर आप इस ट्रिक को सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। तो दोस्तों इस WhatsApp को इस WhatsApp नंबर को मैंने इस मोबाइल में ब्लॉक कर दिया है। यहाँ पर मैं WhatsApp को ओपन करता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लॉक, मैंने इस नंबर को इस WhatsApp में ब्लॉक कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ना ही मुझे इसका Last Seen दिखाई दे रहा है, ना ही Online स्टेटस दिखाई दे रहा है। ठीक है, लेकिन ये मुझे अगर पता करना है तो मैं कैसे पता करूंगा? तो इसके लिए दोस्तों एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। मैं इस ऐप को ओपन करता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों इस नंबर ने मुझे ब्लॉक कर रखा है, फिर भी उसका यहां पर जो Last Seen है मुझे दिखाई दे रहा है ग्यारह मिनट अगो। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों इस WhatsApp नंबर को मैंने पहले से इस एप्लीकेशन में ऐड कर रखा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों मैं इंटरनेट को ऑन कर लेता हूं तो यहाँ पर कुछ ही सेकंड में दोस्तों Online स्टेटस शो हो जाएगा और मुझे एक नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन मिल चुका है कि ये बंदा Online आ चुका है, जबकि इस बंदे ने मुझे WhatsApp पर ब्लॉक कर रखा है। ठीक है, इस पर मैं क्लिक करता हूं तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों काफी सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगी कि ये बंदा WhatsApp पर कब Online आया, कब ऑफलाइन गया, कितने टाइम के लिए रुका, ये सारी डिटेल्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो ये बहुत ही कमाल की ट्रिक है दोस्तों। यहाँ पर अगर आपको कोई भी नंबर ऐड करना है तो आप आसानी से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर Online स्टेटस शो हो रहा है इस बंदे का, जबकि इसने मुझे ब्लॉक कर रखा है। अब इसके अंदर नंबर कैसे ऐड करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले कंट्री कोड डालना है और यहाँ पर आपको उस बंदे का मोबाइल नंबर डाल देना है जिसने आपको ब्लॉक कर रखा है। इसके बाद यहाँ पर आपको उसका नाम डाल देना है। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है और वो नंबर यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इस नोटिफिकेशन बेल को भी आपको ऑन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, जैसे ही वो बंदा Online आएगा तो आपको उसका Online स्टेटस शो होगा, उसका Last Seen शो होगा और आपको पता चलता रहेगा वो कब Online आ रहा है और कब ऑफलाइन जा रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से पता कर सकते हैं कि वो बंदा WhatsApp पर कब Online आता है, कब Online जाता है, सॉरी कब ऑफलाइन जाता है। यहाँ पर मैं इसे अनब्लॉक कर देता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने अनब्लॉक किया, ठीक है, इंटरनेट ऑन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मैसेज किया, मैसेज यहाँ पर आ चुका है।